दोस्तों नमस्कार, sir kailash vishwakarma YouTube channel में आपका स्वागत है। और लीजिए ये तीस प्रश्नों की बाल विकास की महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी। ये रहा पहला क्वेश्चन, और पहला क्वेश्चन जो है वो है अल्बर्ट बंडूरा व्यक्तित्व के किस परिप्रेक्ष्य के प्रस्तावक थे? अल्बर्ट बंडूरा की बात की गई है और यहाँ बोला है मानवतावादी, व्यवहारवादी, मनोविश्लेषक या सामाजिक संज्ञानात्मक। और सही जवाब है सामाजिक संज्ञानात्मक। दूसरा नंबर, विभिन्न मानव समूहों के बीच देखे जाने वाले अंतर सामान्यतः खाली स्थान होते हैं, अनुवांशिक, सांस्कृतिक, कृत्रिम या वंशानुक्रम। और सही जवाब है सांस्कृतिक। क्वेश्चन नंबर तीसरा की समावेशी शिक्षा की सफलता सबसे महत्वपूर्ण रूप से इस पर निर्भर करती है। उच्च गुणवत्ता की पाठ्य पुस्तकों पर, उच्च गुणवत्ता की शिक्षण अधिगम सामग्री पर, सामुदायिक समर्थन पर या शिक्षकों के बीच अतिरिक्त बदलाव पर। और सही जवाब है शिक्षकों के बीच अतिरिक्त बदलाव पर। क्वेश्चन नंबर चौथा, कोहलबर्ग और उनके सहयोगी का मानना है कि नैतिक विकास में खालिस्तान समस्याओं को तीन प्रमुख स्तरों में विभाजित किया गया है, दो, छः, नौ, चार। और सही जवाब है छः। क्वेश्चन नंबर पाँच, विकास का भी रुकता नहीं रुकता, यह कथन निम्न सिद्धांत पर जोर देता है, एकीकरण पर, व्यक्तिगत मतभेद पर, एक समान पैटर्न पर, निरंतरता पर। और सही जवाब निरंतरता पर। क्वेश्चन नंबर छः, कार, संगीत सीखना या कविता या गणितीय तालिका आदि को याद रखने के लिए कई बार अभ्यास और विभिन्न कार्यों तथा संचालनों की पुनरावृत्ति की आवश्यकता होती है। मानव अधिगम के इन मामलों में मस्तिष्क में संबंध मजबूत या कमजोर होते हैं या थॉर्नडाइक के अधिगम का कौन सा नियम है? अभ्यास का नियम है, प्रभाव का नियम है, तत्परता का नियम है, अभिवृत्ति का नियम है। और सही जवाब अभ्यास का नियम है। क्वेश्चन नंबर सात, शैक्षिक मार्गदर्शन का कार्य है शिक्षा का सर्वोत्तम लाभ देना, महान शिक्षकों के दर्शन को समझना, व्यावसायिक जानकारी देना, चौथा बच्चों छात्रों के बीच सामाजिक मेलजोल बढ़ाना। और सही जवाब है शिक्षा का सर्वोत्तम लाभ देना। क्वेश्चन नंबर आठ, विद्या विद्यार्थियों के बीच विविधता का अध्ययन करने का सबसे अच्छा तरीका खालिस्तान विधि है। आत्मनिरीक्षण विधि, प्रयोगात्मक विधि, अवलोकन विधि, केस स्टडी। और सही जवाब है अवलोकन विधि। क्वेश्चन नंबर नौ, सेफलोकेडल का अर्थ है सिर से पैर, पूर्ण, पूर्ण से आंशिक, सामान्य से विशिष्ट, केंद्र से परिधि। और सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर सिर से पैर। क्वेश्चन नंबर दस, किसका सिद्धांत संस्कृति पर केंद्रित करता है जिससे एक बच्चा बड़ा होता है? फ्रॉम, फ्रायड, वाइगोत्स्की, कोहलबर्ग। और सही जवाब वाइगोत्स्की। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, एक बच्चा केवल तभी खड़ा होता है जब शिक्षक कमरे में प्रवेश करता है, न कि जब कोई छात्र या कोई अन्य वयस्क प्रवेश करता है।
अधिगम का कौन सा सिद्धांत इस व्यवहार की व्याख्या करता? उद्दीपक विभेदीकरण का, उद्दीपक सामान्यीकरण, उद्दीपक अनुक्रिया, उद्दीपक प्रेक्षण। और सही जवाब है उद्दीपक विभेदीकरण। क्वेश्चन नंबर बारह है, एक बुद्धि परीक्षण क्या होगा जो सभी संस्कृतियों के समान अनुभवों से संबंधित है? सांस्कृतिक अग्रिम परीक्षण, संस्कृति पक्षपाती परीक्षण, संस्कृति मुक्त परीक्षण, संस्कृति निष्पक्ष परीक्षण। और सही जवाब है संस्कृति निष्पक्ष परीक्षण। क्वेश्चन नंबर तेरह, एक बुद्धि परीक्षण में सामान्य जानकारी के ज्ञान का मूल्यांकन किस प्रकार के प्रश्न करते हैं? बूझ, सूचना, समरूप, कहावत। और सही जवाब है सूचना। क्वेश्चन नंबर चौथा, सबसे वास्तविक मानसिक स्वास्थ्य समस्याएं क्या है? मानसिक स्वास्थ्य समस्याओं का मतलब काम करने में असमर्थता से है। मानसिक स्वास्थ्य समस्याओं का अर्थ है लोगों और आसपास की चीज़ों को नहीं पहचानना। मानसिक स्वास्थ्य समस्याएं हमारे सोचने, महसूस करने और व्यवहार करने के तरीकों को प्रभावित कर सकती है। मानसिक स्वास्थ्य समस्याएं हमारे जवाब देने के तरीके को प्रभावित कर सकती है। और सही जवाब है मानसिक स्वास्थ्य समस्याएं हमारे सोचने, महसूस करने और मान व्यवहार करने के तरीके को प्रभावित कर सकती है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्रिकेट के खेल के दौरान किस प्रकार की बुद्धिमत्ता के उपयोग किए जाने की संभावना है? शारीरिक गति संवेदी बुद्धिमत्ता, स्वाभाविक बुद्धिमत्ता, संगीत संबंधी बुद्धिमत्ता, भाषा संबंधी बुद्धिमत्ता। और सही जवाब है शारीरिक गति संवेदी बुद्धिमत्ता। क्वेश्चन नंबर सोलह, रचनात्मक आकलन के अलावा एक अन्य प्रकार का आकलन जो निर्देशात्मक सामग्रियों की पर्याप्तता के बारे में अंतर्दृष्टि प्रदान करता है। निदानात्मक आकलन, आंतरिक आकलन, योगात्मक आकलन, प्रवेश आकलन। और सही जवाब है आंतरिक आकलन। क्वेश्चन नंबर सत्रह, समीपस्थ विकास का क्षेत्र संदर्भित करता है। शिक्षार्थियों ने अभी तक क्या विकसित नहीं किया है? दूसरा, शिक्षार्थी सहायता के साथ या उसके बिना क्या कर सकते हैं? तीसरा, शिक्षार्थी समीपस्थ क्या करने में सक्षम है? चौथा, शिक्षार्थी दूरस्थ क्या करने में सक्षम है? और सही जवाब है शिक्षार्थी सहायता के साथ या उसके बिना क्या कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह, शिक्षा शास्त्र खालिस्तान का अध्ययन है। अधिगम प्रक्रिया का, शिक्षण विधि का, छात्रों को गाइड करना, शिक्षा का। और सही जवाब है अधिगम प्रक्रिया का। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, हैरी को एक दिन पहेलियों को हल करना बहुत पसंद है क्योंकि उसे पहेली को सुलझाना आनंददायक और रोमांचक लगता है। यह प्रेरणा का एक उदाहरण है। अंतर्भूत, बाह्य, भय आधारित, शक्ति आधारित। और सही जवाब है अंतर्भूत।
क्वेश्चन नंबर बीस, कौन तर्क देता है कि किसी मध्यस्थता अधिक सुविज्ञ अधिगम में महत्वपूर्ण है? पियाजे, एरिक्सन, फ्रायड, वाइगोत्स्की। और सही जवाब है वाइगोत्स्की। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, तरल और ठोस बुद्धिमत्ता के विचार का प्रस्ताव किसने रखा? कैटल ने, गार्डनर ने, स्टर्नबर्ग ने, गिलफोर्ड ने। और सही जवाब है कैटल ने। किशोरावस्था का अर्थ है काम करना, बढ़ना, खेलना, अध्ययन करना। और सही जवाब है बढ़ना। क्वेश्चन नंबर तेईस, संगोष्ठी एक प्रकार की खाली स्थान है। प्रदर्शन विधि, व्याख्यान विधि, विचार विमर्श विधि, खोज विधि। और सही जवाब हो जाएगा विचार विमर्श विधि। क्वेश्चन नंबर चौबीस, वाइगोत्स्की के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के लिए प्रमुख जोर है शिक्षा, धर्म, बुद्धि लब्धि, सामाजिक परिस्थिति। और सही जवाब है सामाजिक परिस्थिति। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, वैज्ञानिक जांच का उद्देश्य छात्रों को निम्न अवसर प्रदान करना है। केवल संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं का, केवल अवधारणाओं का उपयोग करने के लिए, केवल समस्याओं को हल करने के लिए कौशल, उपरोक्त सभी। और सही जवाब है उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, दुनिया की मूल श्रेणियों और गुणों के बारे में विश्वास खाली स्थान है। अनुभवमूलक विश्वास, ज्ञान मीमांसी विश्वास, सत्तामूलक विश्वास और मूल्य मीमांसी विश्वास। और सही जवाब हो जाएगा सत्तामूलक विश्वास। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, डिसग्राफिया से पीड़ित बच्चे को निम्न होती है। भाषा में कठिनाई, धीमी गणितीय क्षमता, पढ़ाने पढ़ने में कठिनाई, सीख लिखने में कठिनाई। और सही जवाब लिखने में कठिनाई। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, प्रयोजना की विधि द्वारा अधिगम तकनीक रूप से पहचान से कहलाता। पर्याप्त अधिगम, प्रभावी अधिगम, प्रासंगिक अधिगम, व्यवस्थित अधिगम। और सही जवाब है प्रासंगिक अधिगम। क्वेश्चन नंबर उनतीस, निम्नलिखित में से कौन सा बाला बाल विकास के सिद्धांतों के संबंध में असत्य है? विकास परिपक्वता और अधिगम पर निर्भर करता है। विकास विशिष्टता से सामान्य की ओर बढ़ता है। विकास सरल से जटिल की ओर बढ़ता है। विकास ऊंचे से नीचे की ओर बढ़ता है। और सही जवाब विकास विशिष्टता से सामान्य की ओर बढ़ता है। क्वेश्चन नंबर तीस, आमतौर पर बच्चे खालिस्तान लिंग स्टीरियोटाइप बनाते हैं। लिंग विशिष्ट गतिविधियों के कारण समाजीकरण नहीं होने पर, विपरीत लिंग के नकारात्मक गुणों पर ध्यान केंद्रित कर, दोनों लिंगों के बच्चों के साथ लिंग निष्पक्ष दोस्ती बनाए रखकर, दोनों लिंगों के साथियों में कामुकता बनाकर। और सही जवाब है विपरीत लिंग के नकारात्मक गुणों पर ध्यान केंद्रित कर। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।